ओजोन का क्या आर्थ होता है यह आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं ओजोन जो है वो एक गैस का नाम है यानि कि ओजोन जो है ऑक्सिजन के तीन अन्वों को मिला कर बनने वाली एक गैस है जो वायू मंडल में बहुत कम मातरा में पाई जाती है यानि कि ये जो है 0.02 प्रतिशत ही होती है और oxygen जो है वो O से बनता है और जो ozone है वो O3 होता है यानि कि ozone में oxygen के 3 अनू पाये जाते हैं यानि कि O3 को हम ozone कहते हैं और ozone ही वो परत है जो सुरिय से आने वाली जो हानिकारक किरने होती है या बायर अन्तरिक्ष से जो आने वाली हानिकारक किरने होती है उनको अवसोशित कर लेती है और प्रत्वी पर हमारे तक नहीं पहुँचने देती है तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि ozone परत सोर विकिरन को अवसोशित करती है तो आप कहेंगे The ozone layer absorbs solar radiation या अगर आप ये कहना चाहें कि ozone oxygen gas का अत्यधिक प्रतिकरिया शील रूप है तो आप कहेंगे ozone is a highly reactive form of oxygen gas या अगर आप ये कहना चाहें कि ozone परत हानिकारक सोर विकिरनों के विरुद एक कवज का निर्मान करती है तो आप कहेंगे The ozone layer forms a shield against harmful solar rays अब आप ऐसी ही किसी भी word का मतलब हिंदी और इंग्लिश में YouTube पर सर्च कर सकते हैं आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतुबकवास के सीधा उस word का मतलब समझ पाएंगे तो ऐसी ही वीडियो को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें